Bharat Ratna doctor Bhimrao Ambedkar को कोटि कोटि नमन। ये कार्यक्रम डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के जीवन पर आधारित है, जहां भारत की जनता के प्रति उनके योगदानों को पूरी सजगता से चित्रित और रेखांकित करने का प्रयास है। कार्यक्रम में दिखाई गई घटनाएं लब्ध प्रतिष्ठित पुस्तकों से ली गई हैं। इस कार्यक्रम के जरिए चैनल की ओर से एक विश्वसनीय, सजग और सकारात्मक प्रयास है कि डॉक्टर बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर के जीवन की संघर्ष यात्रा एवं गौरव गाथा पूरे आदर के साथ घर घर पहुंचे और उनके योगदानों से सभी संपूर्णता में परिचित और आह्लादित हों।
छोटा भाई है तुम मेरा, वही करेगा जो मैं चाहूंगा। इस बार तो मैंने मेघनाथ जी से कुछ नहीं कहा। दोबारा कुछ ऐसा किया ना तो पूरे समाज के सामने सच बता दूंगा, समझे? समझे?
हाँ हाँ हाँ, समझ गया भाऊ।
सर, ये क्या हुआ? सारा सामान ऐसे नीचे, आप कुछ ढूंढ रहे थे क्या? कोई बात नहीं, मैं उठाता हूँ।
नमस्कार सेठ जी। ओ भीमराव, मेरे और सेठ जी के लिए दो चाय बोल के आओ, जाओ।
आता हूँ सर।
बैठे ना सेठ जी, कुछ बात करनी थी आपसे।
नमस्ते साहब।
इसी भीमराव के बारे में बात करनी थी। नाक में दम कर दिया सेठ जी। रात का खाना पहुंचा दिया शिशुपाल और श्यामला के लिए, सुबह के खाने का जुगाड़ कर दिया। इतना ही नहीं, उनकी गृहस्थी बसाने के लिए मदद कर रहा है पैसे देकर। अब आप ही बताइए, अगर ये ऐसे मदद करेगा तो शिशुपाल को तो कभी समझ ही नहीं आएगी उसकी औकात कि बिना बाप की मदद के वो कुछ नहीं कर सकता।
इस बार तो मैंने मेघनाथ जी से कुछ नहीं कहा। दोबारा कुछ ऐसा किया ना तो पूरे समाज के सामने सच बता दूंगा, समझे?
क्या हुआ सेठ जी, आप कुछ जवाब ही नहीं दे रहे? नहीं, कसम से कभी कभी तो मन करता है ना कि लाठी उठाऊं और हाथ पैर तोड़ दूं भीमराव के। पर क्या बोलूं, मारने जाऊंगा तो लोग बचा लेंगे उसे। और जो ये काम कर सकता था मेरा बेटा शिशुपाल, इसी भीमराव के चक्कर में पड़ के उसने लाठी फेंक दी और वो किताब पकड़ ली।
पर साहब इसमें लाठी उठाकर हाथ पैर तोड़ने की क्या जरूरत है? आप कहे साहब तो किवाड़ के पीछे कील लगा देते हैं और फिर तेल छिड़क देते हैं। जैसे भीमराव चाय बोलकर अंदर आएगा वैसे ही धड़ाम से गिर जाएगा और फिर बिना लाठी उठाए ही हाथ पैर के साथ उसकी हड्डी वड्डी भी टूट जाएगी साहब।
सुंदर, अति सुंदर। ये तो बहुत बढ़िया उपाय सुझाया तूने, अच्छा लगेगा मुझे। चल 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 चल, जो भी करना जल्दी कर, चल भीमराव के आने से पहले चल।
ठीक है साहब।
अब मजा आएगा।
ये सही नहीं किया उन्होंने। बड़े भाई है तो क्या थप्पड़ मार देंगे? ऐसा कैसे कर सकते हैं वो? और मालिक को भी कुछ बोलना चाहिए था, जरूर बोलना चाहिए था। मैं बात करूंगा उनसे। रिश्ते में छोटे और बड़े की मर्यादा जरूर होनी चाहिए। अगर कोई अपने स्वाभिमान को गिराने लगे तो चुप रहना पाप है।
हो गया साहब।
ठीक है ठीक है, अभी डब्बा छुपा और किनारे हो जा। बस भीमराव आ जाए, अब बस किसी भी तरह से ये कीले ना उस भीमराव के पैरों में चुभ जाए या इस तेल से फिसल के गिर पड़े और मर जाए वो। कसम से मजा आ जाए सेठ जी, आत्मा तृप्त हो जाए मेरी। आ गया सेठ जी।
रुक जाओ भीम, वहां तेल फैला हुआ है।
सेठ जी आपने रोका इसे?
अच्छा, अब समझा मैं, आप भी शिशुपाल बन गए। सही कहा है समाज के लोगों ने कि ये आदमी एक संक्रामक बीमारी की तरह फैलेगा, और वैसा ही हो रहा है। पहले मेरा बेटा शिशुपाल और अब आप। आप तो हमारे समाज की ताकत हैं सेठ जी, मेरे इतने पुराने मित्र, आपने ऐसा क्यों किया? मेरा साथ छोड़कर इस भीमराव के साथ खड़े हो गए।
मेघनाथ जी, जरा ठीक से देखिए, ये अभी भी आप ही के साथ खड़े हैं। बस फर्क इतना है कि कल तक ये साजिश को घटते हुए देखते थे, लेकिन आज इन्होंने आपकी साजिश को रोक लिया। और वैसे भी सच का साथ देने के लिए किसी जगह जाकर खड़े होने की जरूरत नहीं होती, कहीं पर भी खड़े होकर सच का साथ दिया जा सकता है।
वाह, गजब गजब तमाशा चल रहा है यहां। एक नौकर अपने मालिक के सामने बोल रहा। सेठ जी, आप जिस नौकर को हमेशा उसकी हैसियत में रखते थे, और आज ये नौबत आ गई है कि एक नौकर को अपने मालिक के पक्ष में बोलना पड़ रहा है। हद है, शर्म की बात है ये हम सब के लिए। आखिरी बार समझा रहा हूं सेठ जी, दोस्त हैं इसलिए आगाह कर रहा हूं। जो भी आदमी अपने समाज से विमुख हुआ उसका अंत निश्चित है। और जब मैंने अपने शिशुपाल को नहीं छोड़ा तो आपको क्या छोड़ूंगा?
मेघनाथ जी, दोस्त हैं इसीलिए सलाह मैं भी दे रहा हूं, बेटे को अपना लीजिए।
ऐसा कभी नहीं होगा सेठ जी।
साहेब मेरे भीमराव, साहेब मेरे भीमराव, साहेब मेरे भीमराव, साहेब मेरे, साहेब मेरे भीमराव, साहेब
माफ कीजिए मेघनाथ जी, आप गिर जाते इसलिए पकड़ना पड़ा।
छोड़।
जिसे आप गिराना चाहते थे उसी ने आपको बचा लिया।
सेठ जी, आप चाहे जितना बचा लीजिए इसे, पर हम इस भीमराव और इसके जैसे छोटे लोगों को गिराएंगे भी और मिट्टी में मिलाएंगे भी। देखते रहिएगा कैसे। हट, हटो सामने से, हटो।
और सुनो, आगे से ध्यान रहे कि ऑफिस का कोई भी सामान, चाहे वो तेल क्यों ना हो, बर्बाद ना हो पाए और ऑफिस के किसी भी कर्मचारी को नुकसान ना हो। जाके तेल पोंछो।
ठीक है साहब, पर ये आप अच्छा नहीं कर रहे हैं।
अब तुमसे नहीं सीखना है मुझे क्या सही और क्या गलत। जाओ।
शुक्रिया सर, आपने मुझे गिरने से बचाया। क्या मैं आपसे एक बात पूछ सकता हूँ? आज आपने मुझे गिरने से क्यों बचाया सर? बताइए सर, क्यों?
क्यों क्यों कर रही है आप दीदी ऐसा? आप काम करने आई है ना यहाँ, तो काम कीजिए ना। ये क्या बात हुई कि लक्ष्मी दीदी अगर मैनेजर साहब की जगह वहाँ सबके काम की निगरानी करेंगे तो आप काम नहीं करेंगे?
माफी मांग ले, नहीं तो जब मैनेजर साहब आए ना तो कह देना उनसे कि तेरी करुणा दीदी निकम्मी है, ईर्ष्यालु है, जाहिल है और बहुत गंदी है, इसलिए उसे काम से निकाल दे। हाँ?
रमा छोड़ो ना, करुणा दीदी नहीं सुनने वाली है, तुम अपना काम करो।
दीदी, ऐसा करके बस आप अपना नुकसान कर रही है। मैं और लक्ष्मी दीदी तो आपकी शिकायत नहीं करेंगे, मगर काम ना करने के कारण मैनेजर साहब अगर आपको नौकरी से निकाल देंगे तो हम गुनहगार नहीं हैं।
अरे तुम सब आपस की लड़ाई से हटाओ, यहां मुझे लड़ाई नहीं चाहिए, नहीं तो तुम तीनों को नौकरी से निकाल दूंगा। लड़ते रहो, यही तो चाहता हूं। निकालूंगा थोड़ी, बल्कि भीमराव की बीवी और दोनों भाभियों की लड़ाई बहुत प्रसिद्ध कर दूंगा इलाके में। फिर ज्ञान देते रहना इन सबको भीमराव।
आपने मुझे क्यों बचाया ये जानना बहुत महत्वपूर्ण है मेरे लिए। जवाब दीजिए सर।
क्योंकि तुम्हारे साथ रहकर मुझे लगा कि जैसे मैं अपने घर में हूँ वैसे तुम्हारे लोग इस समाज में हैं, जैसे कि तुम्हें बताया था कुछ दिन पहले। इसलिए अब मैं तुम्हारे लोगों से नफरत नहीं करूंगा। हाँ, झंडा लेकर आगे न जाऊं, मगर उन्हें अलग नहीं मानता हूं।
बहुत अच्छा लगा सर ये सब सुनकर। आपने मुझे सिर्फ इसलिए नहीं बचाया क्योंकि अभी आप मुझसे नफरत नहीं करते, बल्कि इसलिए बचाया कि अभी आप मेरे लोगों से नफरत नहीं करते, उन्हें अलग नहीं समझते। और मैं हमेशा से यही चाहता आया हूँ सर कि मुझे जो भी प्यार मिले, जो भी फिक्र मिले, वो मेरे व्यक्तिगत कारणों से नहीं बल्कि मेरे लोगों की वजह से मुझे मिले। बहुत बहुत धन्यवाद सर। घर जाकर ये सब रमा को बताऊंगा तो वो भी बहुत खुश हो जाएगी।
दीदी, मैं आपसे आग्रह कर रही हूँ, लड़ाई यहाँ मत कीजिए, नहीं तो हम तीनों को नौकरी से निकाल देंगे। और आप जानती है कि हम तीनों को नौकरी की जरूरत है।
रुक, इधर आ। ए लक्ष्मी, ये तुझे करना चाहिए, तेरा काम है। रमा तेरे पक्ष की है ना, तो जब ये मेरी तरफ आए तो ठीक ऐसे ही इसका हाथ पकड़कर इसे खींच लिया कर, नहीं तो जैसे मेरा सर फूटा ना, वैसे ही किसी दिन मैं इसका भी सर फोड़ दूंगी।
ये सब नहीं चलेगा यहाँ, काम करो चुपचाप।
देखिए साहब, ये नाटक तो यहाँ चलते रहेगा। अब अगर आपको हमें नौकरी से निकालना है तो निकाल दीजिए हम तीनों को।
मगर हमें क्यों?
जब नाटक हम तीनों मिलकर करते हैं तो अकेले मैं क्यों जाऊं? तीनों इकट्ठा निकलेंगे।
दीपक, बस आटा और चावल लेना है, ठीक है? ठीक है, ये लो, जाओ।
और दीपक, अपने आई के भाई को भी ढूंढना, क्या पता ढूंढोगे तो भाई के बदले पति ही मिल जाए।
कम बोलिए।
जा। दीपक, तुम जाओ।
शोभा, अपने बेटे को गुस्सा मत सिखा, रोना सिखा। बेचारे का बाप आया चला गया, मौसी आई मौसी चली गई, अब तूने नया नवेला मामा बनाया था वो भी चला गया। बेचारे के जीवन में बहुत गम है, तो रोना सिखा, रोया करेगा।
अकेले अकेले चाय पी रही हैं जीजाबाई, कैसी लगी चाय? इस सच के साथ कि आपके घर में सब हैं, फिर भी एहसास अकेले जैसा होता है।